Email id kaise banaye या gmail id kaise banaye, gmail account kaise banaye या google account kaise banaye, ये सारी चीज़ें एक ही हैं। तो ये सब कैसे बना सकते हैं, मतलब email id kaise bana सकते हैं, बहुत आसान है। आपने करना क्या है, आपने कोई भी ब्राउज़र खोलना है अपने लैपटॉप के ऊपर, कंप्यूटर के ऊपर कोई भी ब्राउज़र खोल लें। फिर आपने यहाँ पे गूगल वेबसाइट खोलनी है और जब खोल लेंगे गूगल वेबसाइट तो यहाँ पे आपको जीमेल का बटन दिखेगा, इस पर क्लिक कर सकते हैं या आप यहाँ पर डायरेक्टली W W dot Gmail dot com website खोल के इंटर दबाएंगे तो जीमेल खुल जाएगी। तो दो तरीके हैं, एक तो आप यहाँ से जीमेल पे क्लिक कर सकते हैं या आप दूसरा इधर जो है सर्च इंजन में सर्च करके खोल सकते हैं जीमेल डॉट कॉम। ऐसा कुछ खुलेगा, आपको देखने को मिलेगा व्यू। फिर आपने यहाँ पे क्रिएट एन अकाउंट बटन पे क्लिक करना है, इस पर क्लिक कर दें। फिर ये वाला फॉर्म मिलेगा जो कि हमें भरना है। तो सबसे पहले आता है फर्स्ट नेम, आपके नाम का पहला वाला हिस्सा। तो आपने यहाँ पे अपना फर्स्ट नेम लिखना है, जो भी है मैं लिख सकता हूँ सलमान। इसके बाद दूसरा आपने सेकंड नेम लिखना है, मैंने लिख दिया अहमद। उसके बाद यहाँ पे आपने लिखनी है id जो आप चाहते हो, फिर आप लिख दो सलमान अहमद। लेकिन हो सकता है कि ये id पहले से ही टेकन हो, पहले से ही हो, तो हो सकता है आपको ना मिले। अब देख सकते हो एरर आ गया, the user name is taken. तो अब क्या करेंगे, तो हम दोबारा कॉम्बिनेशन चेंज करेंगे नंबर्स की, फिर भी देखेंगे एरर आ रहा है, तो मतलब ये भी id टेकन है। तो हम दूसरा कॉम्बिनेशन ट्राई किया, देखिए अब एरर हट गया, इसका मतलब ये वाली id आप यूज़ कर सकते हो। इस तरीके से id टेकन हो तो आप कॉम्बिनेशन चेंज करके यूज़ कर सकते हो। अब हम यहाँ पे लिखेंगे पासवर्ड। तो पासवर्ड के लिए बता दूं, ये तो id हो गई। अब पासवर्ड के लिए क्या करना है हमने, पासवर्ड के लिए हमें बहुत स्ट्रॉन्ग पासवर्ड रखना है। उसके लिए हमें थोड़ी सी कॉम्बिनेशन पैटर्न चेंज करना पड़ता है। तो मैं आज शो पासवर्ड पे क्लिक करके आपको दिखा सकता हूँ किस तरीके से आपको पासवर्ड रखना है। सबसे पहले रखना है स्पेशल करेक्टर, आपके पासवर्ड में स्पेशल करेक्टर होना चाहिए। उसके बाद आपके जो भी स्पेशल करेक्टर ले लें, कोई मसला नहीं है, जैसे मैंने ये ले लिया एंड। उसके बाद आपने करना है कैपिटल लेटर्स, आपके कोई भी आप कैपिटल लेटर्स लिख सकते हैं। उसके बाद स्मॉल लेटर्स और उसके बाद नंबर्स आपको चाहिए। तो ये होता है सबसे स्ट्रॉन्ग पासवर्ड जिसके अंदर स्पेशल करेक्टर होता है, कैपिटल लेटर्स, स्मॉल लेटर्स और नंबर्स होते हैं। तो अब मैं इस तरीके से आपने करना है। अब मैं हटा देता हूँ शो पासवर्ड। अब मैं अपने पास मर्जी का पासवर्ड रखता हूँ इस पर। तो बिलफर्ज मैंने ये पासवर्ड रख दिया इसके ऊपर, ये वाला पासवर्ड रख दिया। अब कंफर्म पासवर्ड में आपने वही दोबारा सेम पासवर्ड लिखना है ताकि मैच हो सके, कहीं आपसे गलती ना हुई हो। तो आप दोबारा कंफर्म पासवर्ड में वही सेम पासवर्ड लिखें। अब मैं इस नेक्स्ट पे क्लिक करना है, आपने क्लिक कर दिया तो थोड़ा सा लोड होगा। अब यहाँ पे आपने नंबर डालना है। तो नंबर डालने के लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे पाकिस्तान कंट्री, आपने जो भी कंट्री है आपकी वो वाली सिलेक्ट करनी है। मेरी पाकिस्तान कंट्री तो पाकिस्तान सेलेक्ट कर दिया। तो आपने यहाँ पे अपना फ़ोन नंबर डालना है। तो अगर आप इंडिया से तो इंडिया की कंट्री डालेंगे और इंडिया का नंबर डालेंगे, पाकिस्तान से तो पाकिस्तान की कंट्री डालेंगे, पाकिस्तान का नंबर डालेंगे। तो यहाँ पे अब आप नंबर डालें जो भी आपका नंबर है।
मैंने नंबर डाल दिया है, आपने नंबर बिना ज़ीरो के डालना है, बिना कंट्री कोड के, डायरेक्ट नंबर डालना है। फिर नेक्स्ट पे क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे आपको कोड जाएगा mobile के ऊपर, वो वाला कोड जो है आपने यहाँ पे इंटर करना है। तो mobile में देख लेता हूँ, कोड मेरे पास आ गया है, आ, मैंने देख लिया है। अब मैं इस कोड को यहाँ पे इंटर करता हूँ। मैं कोड डाल दिया मैंने। अब आपने इस वेरीफाई पे क्लिक करना है। कोड लिखने के बाद आपने इस वेरीफाई पे क्लिक करना है। तो वेरीफाई पे क्लिक कर दें। अब नीचे आते हैं, नीचे हमने रिकवरी ईमेल एड्रेस लिखनी है। अगर आपका पासवर्ड आप भूल जाते हो या कुछ भी हो सकता है तो आपने एक रिकवरी ईमेल एड्रेस डालना चाहें तो आप डाल सकते हैं, वरना इसको आप छोड़ सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है, ऑप्शनल है। तो हम इसको छोड़ देते हैं। यहाँ पे लिखना है डे मंथ, आपने डेट ऑफ बर्थ जो भी है आपके, यहाँ पर डे लिखते हैं। डे लिख दिया मैंने, उसके बाद मैंने मंथ लिख लिया, उसके बाद मैंने यहाँ पे ईयर लिख लिया, जो भी आपका ईयर है वो वाला ईयर आप यहाँ पे लिख लें। अब यहाँ पे जेंडर जो भी है आपका, मेल हो गया, फीमेल हो गया। उसके बाद हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। तो अब आपने ये वाला ऑप्शन है, यस I am इन करना है आपने, ताकि वीडियो कॉल मैसेज वगैरह आ सके। तो आपने नीचे आना है, टर्म्स एंड कंडीशंस को आपने I agree करना है, इस पर क्लिक करना है, I agree पे। इस तरीके से आपका गूगल वर्क स्पेस जो है खुल गया, मतलब आपकी मेल, आपकी email, Gmail account, Google account आपका बन गया है। तो इस तरीके से देखें आपका अकाउंट बन चुका है। ये देख सकते हैं, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अपनी email id दिखने को मिलेगी, आपका नाम और email id. इस तरीके से ये आपकी email id है जो आपकी बन चुकी है, ये आपका नाम है। तो इस तरीके से आप यहाँ से कॉपी कर सकते हो, email id किसी को भेजनी हो वगैरह जो भी। तो अब किसी को ईमेल करनी हो तो हम इस कंपोज पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे उसकी email id डालते हैं जिसको ईमेल करनी है हमने, और सब्जेक्ट डालते हैं, उसके बाद यहाँ मैसेज करते हैं और सेंड पे क्लिक करते हैं, उसको ईमेल चली जाती है। और हमारे पास जो ईमेल आती है वो सारी यहाँ पे शो हो रही होती हैं, जो भी ईमेल हमारे पास आती हैं। तो इस तरीके से मेरे भाई आप Google account, Gmail account, email ID बना सकते हो। अगर ये वीडियो टू द पॉइंट था तो इस वीडियो पर लाइक और कमेंट ज़रूर करना। So thank you and yes, don't forget to subscribe.